फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम August current affair part third को देखने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला पॉइंट है, हाल ही में डेटा रिकवरी सेंटर कृषि मेघ किसने लॉन्च किया है? तो यह नरेंद्र सिंह तोमर ने लॉन्च किया है। नरेंद्र सिंह तोमर हमारे कृषि मंत्री हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, सेल का अगला अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो यह सोमा मंडल है। सेल की अगर फुल फॉर्म की बात करें तो सेल का फुल फॉर्म है steel authority of India limited. इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में most valuable player of the year कौन बने हैं? यह क्रिस्टियानो रोनाल्डो बने हैं, यह पुर्तगाल के प्लेयर हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री हसन दियाब ने इस्तीफा दिया है? तो यह लेबनान के हैं। लेबनान की राजधानी बेरूत है, जहाँ की एक ब्लास्ट हुआ था। इसके बाद वहाँ के जनता के विद्रोह की वजह से उन्होंने इस्तीफा दिया। इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि 2750 टन अमोनियम नाइट्रेट की वजह से बेरूत के बंदरगाह में ब्लास्ट हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन रजिस्टर करने वाला पहला देश कौन बना है? यह रूस है। रूस ने इसका नाम स्पुतनिक वी रखा है। और इंडिया और रशिया के बीच डिफेंस एक्सरसाइज जो होती है उसका नाम है इंदिरा। और रूस में ही यूरोप के सबसे ऊंचे पहाड़ माउंट एवरेस्ट है। नेक्स्ट पॉइंट है, सरकार ने आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा देने के लिए कितनी रक्षा वस्तुओं के आयात पर बैन लगा दिया है? तो यह 101 वस्तुओं पर लगाया है बैन। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र कहाँ खोला जाएगा? तो यह उत्तराखंड में खोला जाएगा। अगर उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ पर हमारा सबसे पुराना national park Jim Corbett national park है। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में वर्ल्ड बायोफ्यूल डे कब मनाया गया? तो यह 10 अगस्त को मनाया गया था। विश्व जैव ईंधन दिवस क्यों मनाया जाता है? बायोफ्यूल के क्षेत्र में गवर्नमेंट के द्वारा उठाए गए कदमों से लोगों को जागरूक करने के लिए मनाया जाता है और डीजल, कोल, पेट्रोलियम इन पर निर्भरता कम करने के लिए, क्योंकि ये सीमित हैं। इस डे के थीम की बात करें तो इस बार इसका थीम था जैव ईंधन की ओर आत्मनिर्भर भारत। नेक्स्ट पॉइंट है, किसने 10 अगस्त में स्वच्छ 10 अगस्त से स्वच्छता सप्ताह मनाने का ऐलान किया? तो यह भारतीय रेलवे है, इंडियन रेलवे। नेक्स्ट पॉइंट है, सबमरीन केबल कनेक्टिविटी का शुभारंभ कहाँ हुआ है? यह अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर हुआ है। यह 2300 किलोमीटर लंबी केबल कनेक्टिविटी है। भारत का सबसे दक्षिणतम छोर जो कि इंदिरा पॉइंट है और यह निकोबार के अंतिम छोर ग्रेटर ग्रेट निकोबार में है। इंदिरा पॉइंट का दूसरा नाम पिग्मेलियन पॉइंट भी है। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में किस देश ने पर्यावरणीय आपातकालीन स्थिति की घोषणा की? तो यह मॉरिशस है।
नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में कवकज 2020 अभ्यास किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो यह रूस में किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, बीसीसीआई ने किस कंपनी के साथ स्पॉन्सरशिप सौदा स्थगित कर दिया है? तो यह वीवो है। बीसीसीआई की अगर बात करें तो इसका full form board of control for cricket in India है। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट सौरभ गांगुली हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, यूपीएससी का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? यह प्रदीप जोशी हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत छोड़ो आंदोलन की अठहत्तरवीं वर्षगांठ कब मनाई गई? यह 8 अगस्त को मनाई गई। 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी द्वारा इसको शुरू किया गया था। इंग्लिश में इसे क्विट इंडिया मूवमेंट कहते हैं। इसको अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। इसी आंदोलन में महात्मा गांधी ने करो या मरो, डू और डाई का नारा दिया था। तो इतना सारा पॉइंट है इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। नेक्स्ट पॉइंट है, किस राज्य सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहन पॉलिसी लॉन्च की है? तो यह दिल्ली है। भारत का पहला प्लाज्मा बैंक भी दिल्ली में ही खुला है। नेक्स्ट पॉइंट है, किस राज्य सरकार ने नई औद्योगिक नीति की घोषणा की है? तो यह गुजरात है। गुजरात की बात करें तो यहाँ के सीएम विजय रूपानी हैं, यहाँ के राज्यपाल अभी आचार्य देवव्रत हैं। गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है और गुजरात में ही सरदार सरोवर डैम भी है। नेक्स्ट पॉइंट है, अमेजिंग अयोध्या नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो यह नीना राय ने लिखी है। इसमें अयोध्या की सारी जानकारी दी गई है और यह नवंबर महीने में इसका लॉन्च होगा। नेक्स्ट पॉइंट है, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया गया? नेशनल हैंडलूम डे यह 7 अगस्त को मनाया गया। यह क्यों मनाया जाता है? तो यह बुनकरों के सम्मान में और हथकरघा उद्योग को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में नया नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसे नियुक्त किया गया है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का मतलब है कैग। तो यह गिरीश चंद्र मुर्मू को नियुक्त किया गया है। यह अब हमारे देश के कैग हैं, सीएजी हैं। कंप्यूटर और सीएजी के फुल फॉर्म की बात करें तो controller and auditor general of India है। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट पॉइंट है, हिरोशिमा दिवस कब मनाया गया? तो यह 6 अगस्त को मनाया गया। हिरोशिमा दिवस परमाणु हमलों के खिलाफ जागरूकता फैलाने के लिए और विश्व शांति के लिए मनाया जाता है। हिरोमो 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर बॉम्ब गिराया गया था जिसका नाम लिटिल बॉय था, और दूसरा उसके 3 दिन के बाद नागासाकी शहर पर गिराया गया था जिसका नाम फैट मैन था, जो कि 9 अगस्त को गिराया गया था। नेक्स्ट पॉइंट है, raw history of India's covert operation नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो यह यतीश यादव है। रॉ की अगर बात करें तो रॉ का फुल फॉर्म है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके करंट चीफ अभी सामंत गोयल हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, किस केंद्र शासित प्रदेश ने ई ज्ञान मित्र मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो यह दादर और नगर हवेली केंद्र शासित प्रदेश है जिसने ये लॉन्च किया है। यह स्टूडेंट के लिए लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, आईपीएल 2020 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो यह यूएई में किया जाएगा। किस राज्य सरकार ने इंदिरा रसोई के तहत आठ रुपये प्रति प्लेट में स्वस्थ एवं पौष्टिक खाना देने की घोषणा की है? तो यह राजस्थान सरकार है। विश्व संस्कृति दिवस कब मनाया गया? यह तीन अगस्त को मनाया गया था। नेक्स्ट पॉइंट है, सियासत में सदस्यता नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो विमोचन इसका बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया। और अगर बिहार की बात करें तो यहाँ के गवर्नर अभी फागू चौहान हैं। और इस बुक के राइटर की बात करें तो विजय कुमार चौधरी हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, सार्वजनिक रूप से कारोबार करने वाले दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बनी है? यह एप्पल है। नेक्स्ट है, परमाणु ऊर्जा संयंत्र शुरू करने वाला पहला अरब देश कौन बना है? तो यह यूएई है। हाल ही में विद्यार्थी विज्ञान मंथन 2020 से 2021 का शुभारंभ किसने किया है? तो यह डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह ने किया है। इसके अंदर एक्चुअली क्लास सिक्स से क्लास इलेवन के स्टूडेंट में साइंस के लिए इंटरेस्ट पैदा करने के लिए यह एक पहल है, एक नई शुरुआत है। नेक्स्ट है, भारतीय रेलवे ने डॉक्टर और मरीज के बीच संवाद स्थापित करने के लिए कौन सा रोबोट बनाया है? तो यह रक्षक नाम का रोबोट बनाया है। और रेलवे की बात करें तो रेलवे के मिनिस्टर अभी पीयूष गोयल हैं और रेलवे के बोर्ड, रेलवे चेयरमैन के बोर्ड, रेलवे बोर्ड के चेयरमैन विनोद कुमार यादव हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, किस राज्य सरकार ने एक मास्क अनेक जिंदगी नामक जागरूकता अभियान शुरू की है? तो यह मध्य प्रदेश सरकार है। नेक्स्ट पॉइंट है, किस राज्य के राज्यपाल ने तीन राजधानी वाली योजना को मंजूरी दी है? तो यह आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर जगन मोहन रेड्डी हैं, यहाँ के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन हैं और यहाँ की राजधानी अमरावती है। और कुछ और बात करें तो निगाह ऐप भी आंध्र प्रदेश में ही हाल फिलहाल लॉन्च हुआ था और भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
अमरा और जो ये तीन राज्य राजधानी वाली जो योजना है, इसके अंतर्गत जो तीन राजधानी बनने वाली है उसमें एक तो अमरावती है जो लेजिस्लेटिव कैपिटल बन जाएगी, और दूसरा विशाखापट्टनम है जो कि एग्जीक्यूटिव कैपिटल होगा, और तीसरा करनौल है जो कि जुडिशियल कैपिटल बन जाएगा। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने वृक्षारोपण मामले में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो यह उत्तर प्रदेश है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे सबसे बड़ी परमाणु संलयन परियोजना कहाँ स्थापित की जा रही है? तो यह फ्रांस में की जा रही है। परमाणु संलयन का मतलब है न्यूक्लियर फ्यूजन, जो कि सन में भी यही प्रोसेस होता है। और फ्रांस की अगर बात करें तो यहाँ के प्रेसिडेंट अभी इमैनुअल मैक्रोन है और यहाँ की करेंसी यूरो है और यहाँ की राजधानी फ्रांस की अभी पेरिस है। एफएटीएफ का हेडक्वार्टर भी पेरिस में ही है और यूनेस्को का हेडक्वार्टर भी पेरिस में ही है। तो इतने सारे पॉइंट इससे हमें मिलते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, ग्रीन एजी परियोजना किस राज्य में शुरू हुई है? तो यह मिजोरम में हुई है। नेक्स्ट है, मुस्लिम महिला अधिकार दिवस कब मनाया गया है? तो यह एक अगस्त को मनाया गया। एक अगस्त को इसलिए मनाया गया क्योंकि एक अगस्त को ही ट्रिपल तलाक को खत्म किया गया है और इसलिए यह मुस्लिम महिला दिवस पहली बार या पहली बार मनाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, 2020 राष्ट्रीय खेल पुरस्कार विजेता चयन समिति में किसे शामिल किया गया है? तो यह वीरेंद्र सहवाग हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, गुजरात पुलिस का नया महानिदेशक यानी कि डीजीपी किसे नियुक्त किया गया है? तो यह आशीष भाटिया हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, किस देश से भारत सरकार ने कलर टेलीविजन के आयात पर रोक लगा दी है? तो यह हाल के ही मतभेद के कारण चीन से। नेक्स्ट पॉइंट है, जीवन शक्ति योजना कहाँ शुरू हुई है? तो यह मध्य प्रदेश में शुरू हुई है। अब इस योजना के अंदर क्या है कि महिलाएं मास्क बनाएंगी और ग्यारह रुपये में अपने मास्क को सरकार को बेच सकती है, इससे उन्हें रोजगार भी मिलेगा। और इसी से आगे बढ़ के एक जो यो, जो अभियान सरकार ने चलाया वह चलाया रोको टोको अभियान, जिसके अंतर्गत की जो लोग भी मास्क पहनकर नहीं बाहर निकले होंगे उन्हें सरकार बीस रुपये उनसे फाइन लेकर उन्हें एक मास्क देगी। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, हरियाणा सरकार ने खेल एवं युवा मामलों में मामलों के विभाग विभाग के उपनिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? खेल एवं युवा मामलों के विभाग के उपनिदेशक दो लोग बने हैं, जो कि है बबीता फोगाट और कविता देवी। बबीता फोगाट को तो हम लोग जनरली सब जानते ही हैं क्योंकि ये एक रेसलर है बहुत ही पॉपुलर, और दूसरी कविता देवी हैं, ये एक कबड्डी प्लेयर है। नेक्स्ट है, ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की छठी बैठक की अध्यक्षता किसने की? यह रूस ने की है। किस देश ने ऑपरेशन लीजेंड लॉन्च किया है? तो यह अमेरिका है। हाल ही में किस देश के नए सुप्रीम कोर्ट भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया? तो यह मॉरिशस के सुप्रीम कोर्ट के भवन का उद्घाटन किया है। किसने personal UPI payment M pay dot M E launch किया है? तो यह मोबीक्विक है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नया निजी सचिव किसे नियुक्त किया गया है? यह हार्दिक सतीश चंद्र शाह हैं। किस राज्य में लाइफ साइंसेज पार्क का शिलान्यास किया गया है? तो यह कर्नाटक है। नेक्स्ट है, भारतीय मूल के प्रीतम सिंह किस देश की संसद में नेता प्रतिपक्ष बने हैं? तो यह सिंगापुर है सिंगापुर है। नेक्स्ट है, जरकॉन मिसाइल का सफल परीक्षण किस देश ने किया है? तो यह रूस ने ही किया है। तो यह था हमारा आज का अगस्त का करंट अफेयर। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आप चाहें तो हमारे मैथ्स और हिस्ट्री के क्लासेस भी देख सकते हैं। Thank you for watching.